तो भाईयों जे इंटरवल का सीन है जब प्रित्वी राज चोहान जी गोरी से त्रायन का जुद्ध जीत जाते हैं तो उसके बाद हमारे शत्रे भाईयों को द्वारा जया राज पुताना के नारे लगवाएगी शत्रीय समराड पृत्वी राज चुहां जी को जगा जगा राईपुद कहाँ बोला गया है तो भाईों जब भी इंटरवेल शिरू होगा आप शिरू में देखना कि उनको राईपुत्र शब्द से परियोग में लाया गया है राईपुत्र संस्कृ Пос में बोला जाता था जही शब्द हिंदी में राइपूतों के लिए जूस हुआ दूसरा शब्द उनके लिए राजा जैचंद की जो पत्नी है वो बोलती है कि रित्विरा चुहां जी शत्रिय दर्म के अनुसार उन्होंने शत्रिय दर्म का पूरा पालन किया है तिसरा शवदा क्या हुकूम तो भाईयों हुकूम राजस्थान के राईपूतों के लिए चूस किया जाता है बनना हुकूम राजस्थान में सिर्फ राईपूत ही होते हैं जिनको बनना हुकूम कहा जाता है तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि ये फिल्म राई पुत्तों की तरफ ही बिया करती है क्योंकि उसमें ठाकूर साहब भी बोला गया है तो आपको बताएंगे कि ठाकूर जी कब बोला गया है तो भाईयों जब चोहार बंश के एक बजूर्ग अरानिस जोगिता जी को राई दरवार में आने से मना करते हैं तब चंदर बरदाई उन ब्यक्ति को ठाकूर बाबा बोलकर कहती हैं कि अगर इस तरियां गर चला सकती हैं तो राज दरवार क्यों नहीं तो भाईयों जहां इनको ठाकूर बाबा बोला गया तो भाईयों जब आफ इंटरवेल खत्म होगा तो उनको तीन बार शत्रिये कहा गया है तो भाईयों जे शत्री हैं आप खुद देखिए हुकुम राइपुत्तों के लिए जूस होता है हमारी शत्रानियों के लिए इन्होंने जो कास्ट्यूम डाले हैं वो देखिए वो शत्रानियों के हैं राज़स्तान के हमारे बन्ना बाइसा हुकम के आप उनके शिंगार और उनके सक्षर देखिए वो भी पूरे राईपूत्ती लिखेंगे इसमें राईपूत्तों के महल में शूटिंग हुई है राईपूत्ती कपड़े डाले गए है जैब बबानी शत्रियों के नारे लग रही है हुकम राईपूत्तों के लिए जूस हो रहा है तो इसमें बैस चोरों का क्या रोल है जे पूरी तरह राईपूत्तों पर फिलम बन झाल झाल